हमेशा से कांग्रेस ने मुसलमानों को खुली छूट दी है, ठीक है रेप करो, ठीक है कन्वर्शन करो, ठीक है वक्फ बोर्ड चलाओ, ठीक है लैंड माफिया चलाओ, ठीक है Madrasa खोलो, ठीक है मदरसे में नंगा नाच करो, ठीक है तुम हलाल सर्टिफिकेशन चलाओ, ठीक है तुम कन्वर्शन कराओ, अच्छा ठीक है तुम फितरा ज़कात भीख सब कुछ ले लो और और सरकार के सीने पे चढ़कर बोलो कि फिर भी हम खतरे में हैं।
मदरसे में आतंकवाद की शिक्षा दी जाती है, ये कहाँ तक सही है?
जब हमारे इस्लाम में गला रेतने की बात का जिक्र है तो मदरसे के अंदर भी तो वही सिखाया जा रहा है। असदुद्दीन ओवैसी वो है जो इस देश में मुसलमानों को भड़का करके उसकी तरक्की को रोका हुआ है।
अगर अगले प्रधानमंत्री के दावेदार सीएम योगी एक तरफ होते और एक तरफ अमित शाह, तो किसको समर्थन आप देंगे?
<laughs> योगी जी को।
हलाला शब्द के बारे में थोड़ा सा बता दीजिए।
हलाला न्यूडिटी का एक बहुत गंदा इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर रिचुअल है।
बहुत मुश्किल होता है अपने धर्म के खिलाफ ही बोलना, खासतौर पर तब जब आप किसी राजनीतिक मंच पर हो। और आज हमारे पास हमारे साथ हैं भारतीय जनता पार्टी की एक नेत्री जो अक्सर आपको सोशल मीडिया पर, TV के मंच पर लगातार बोलती नजर आती हैं। खासतौर पर वो एक मुस्लिम नेता हैं, लेकिन आप उनके हाथ पर रुद्राक्ष पहने उनको देखेंगे और वो लगातार मौलानाओं या मुस्लिम नेताओं से कई बार भिड़ती रहती हैं। और वो नेता हमारे साथ हैं, नाजिया इलाही खान हमारे साथ हैं और तमाम सवाल हम नाजिया इलाही खान से करेंगे और मेरे सहयोगी अवनीश मेरे साथ हैं और अवनीश और मेरे सवालों का आज सामना करेंगी नाजिया इलाही खान। तो बहुत बहुत स्वागत है मैम आपका।
नमस्कार, वंदे मातरम, भारत माता की जय। थैंक यू सो मच मुझे इनवाइट करने के लिए।
सबसे पहला सवाल, आप लगातार मंच से खूब बवाल करती हैं और खूब सवाल उठाती हैं, हाथ में रुद्राक्ष पहनती हैं, तो क्या ये भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने के बाद हुआ है या पहले से ही कुछ था?
हाँ जी। देखिए, भारतीय जनता पार्टी मैंने 4 जनवरी 2018 को ज्वाइन किया था, पर तीन तलाक का पिटिशन तो मैंने 2014 को ही डाल दिया था और उससे पहले भी आप 2012, 2011 की भी आप मेरी स्पीचेस अगर सुनेंगे तो as a social activist, as a as a philanthropist, as a whistle blower मैंने हमेशा इस्लाम के अंदर चल रही कुरीतियां और अश्लीलता के बारे में बिल्कुल सामने आकर के बात की है।
जी। जी। हम्म।
जो चीजें यहाँ पर क्रिएट करने की कोशिश की जा रही हैं, अब लोग जिन्ना के शरिया को मनवाने की कोशिश करते हैं, वो मैं वो मुस, मुसलमान क्यों मानेंगे?
हम्म।
हमें एक अल कुरान अल्हामी किताब से जोड़ा गया है।
जी।
ब्रिटिश का शरिया और जिन्ना का शरिया हम क्यों मानेंगे भैया? हम नहीं मानेंगे, कोई हमें नहीं मनवा सकता है।
जी।
अल्लाह के इस्लाम को मानने के लिए इस धरती पर, इस भारत की भूमि पर रहने वाला हर मुसलमान तैयार है।
लेकिन मुल्ला के इस्लाम को मानने के लिए हम में से तो कोई तैयार नहीं है।
जी।
जो लोग संविधान को मानते हैं वो शरिया कभी नहीं मान सकते हैं। जो लोग संविधान को मानते हैं वो मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड को कभी नहीं मान सकते हैं। तो अश्लीलता का ये जो ये नंगा नाच हो रहा है, उसको अगर प्रखर होकर के मैं बोल रही हूँ तो मुझे लगता है कि मैं अपने इस्लाम और अपने मुसलमानों को मैं रिफॉर्म करने की कोशिश कर रही हूँ।
तो जो कुछ आप बोलती हैं वो आप एक मुस्लिम नेता के तौर पर बोलती हैं कि बीजेपी नेता के तौर पर?
मैं सिर्फ नाजिया इलाही खान होने के तौर पर बोलती हूँ, ना ही मैं मुस्लिम नेता होने के तौर पे बोलती हूँ, ना ही मैं भारतीय जनता पार्टी की नेत्री होने के तौर पर बोलती हूँ।
जी। जी। जी।
मैं सिर्फ और सिर्फ नाजिया इलाही खान होने के तौर पर बोलती हूँ। मैं एक मुसलमान लड़की हूँ, मैंने अल कुरान पढ़ा है, मैंने उसकी आयतें पढ़ी हैं, मैंने उसकी सूरतें पढ़ी हैं, मैंने उसके वर्सेस पढ़े हैं और बामायने पढ़े हैं।
जी।
और आज के ज़माने के या रजाकारों के ज़माने की मैंने कुरान नहीं पढ़ी है, मैंने कुरान को बामायने समझ करके पढ़ा है।
जी।
तो ये लोग जो ट्विस्ट एंड टर्न करते हैं अल कुरान को, वो मैं प्रखर होकर के सामने बोल देती हूँ।
जी।
चलिए एक भी मौलाना से पूछिए ना कि अल कुरान के भीतर बहत्तर वर्जिन हूर का जिक्र कहाँ पर है, बता दे मुझे आयत नंबर, बता दे मुझे वर्सेस नंबर।
जी।
मैं बोलना बंद कर दूंगी। मैं आपके चैनल पर पूरी जिम्मेदारी से ये बात कह रही हूं कि मैं घर में बैठ जाऊंगी, नहीं बता पाएंगे क्योंकि पूरे अल कुरान में बहत्तर वर्जिन हूर का जिक्र है ही नहीं, तो इसलिए मैं बोलती हूँ।
जी। जी।
नाजिया, जो यूपी में नेम प्लेट को लेकर आदेश जारी हुआ था, क्या आपको नहीं लगता कि मुस्लिमों को डायरेक्ट टारगेट किया जा रहा है?
हम्म। फिर आपने मेरा नाम ही क्यों लिया? बोलिए एक एक औरत जी, जरा बताइए ना कि नेम प्लेट का नाम जो है वो मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है, आपने तो मेरा नाम लिया, मुझे तो कोई आपत्ति नहीं है। ज्ञानवापी में इनको मस्जिद ढूंढना है मुसलमानों को, भोजशाला में इबादतगाह ढूंढना है, भारत में पाकिस्तान ढूंढना है, संविधान के भीतर शरिया लॉ ढूंढना है, नहीं चलने देंगे। नाम बताने में क्या आपत्ति है भाई? क्या आपत्ति है? क्या इस देश ने लव जिहाद नहीं देखा? क्या इस देश ने थूक जिहाद नहीं देखा? मैं रॉ वर्ड इस्तेमाल करने जा रही हूं। क्या इस देश ने मूत जिहाद नहीं देखा? क्या इस देश ने गला रेतो जिहाद नहीं देखा? क्या इस देश ने अटैक करो जिहाद नहीं देखा? हर तरीके का जिहाद हमने देखा है। और लव जिहाद तो इतने चर्चाए आम पर आया, और थूक जिहाद जिसको आप छुपा नहीं सकते हैं, बिल्कुल नहीं छुपा सकते हैं। महादेव के नाम से अगर सलीम अपना ढाबा चला सकता है तो फिर कोई क्रिश्चियन मोहम्मद के नाम से सुअर की दुकान भी चला ही सकता है। इसलिए आज सर्वोच्च न्यायपालिका में मैं अपने सीनियर से ये बात कह रही थी कि जजमेंट कुछ भी आ जाए सर, जीत सनातनियों की होगी।
नमाज पढ़ती हैं आप?
हाँ, पांच वक्त नमाज पढ़ती हूँ।
नमाज पढ़ती हैं, लेकिन आप मुल्ले और मौलवियों को कहती हैं कि मैं जूते की नोक पर उनके फतवे को रखती हूँ।
हाँ, तो फतवा
आपको फतवा क्यों नहीं जारी होता? क्या डरते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की लॉयर हैं?
नहीं नहीं, देखिए लॉयर तो बहुत सारे हैं, लेकिन इन, उनको पता है कि नाजिया इलाही खान अल कुरान के उन तमाम आयतों को पढ़ देगी जहां पर फतवा का कोई जिक्र ही नहीं है। संवैधानिक देश में अगर कोई फतवा जारी करने की कोशिश करता है तो उसकी जबान खींच करके अंगूठे में बांधना नाजिया इलाही खान को बहुत अच्छे से आता है। मैं तो चाहती हूं कि मेरे ऊपर फतवा जारी हो, उसके बाद फिर मैं नानी याद दिलाऊं।
तो नाजिया जी, अगर आप इस्लाम से आपको इतनी ही दिक्कत है तो आप हिंदू क्यों नहीं बन जाती हैं?
नहीं, मुझे इस्लाम से तो दिक्कत नहीं है, मुझे उन मुसलमानों से दिक्कत है जो लव जिहाद के नाम पर सनातनी बेटियों को फ्रिज में रखते हैं काट करके।
जी।
मुझे उन मुसलमानों से दिक्कत है जो सोशल मीडिया पे अपनी आईडी छुपा करके गंदी गंदी अभद्र गालियां देते हैं। मुझे उन मुसलमानों से दिक्कत है जो इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर अपने कारोबार का धंधा खोल करके बैठे हैं। मुझे उन मुसलमानों से दिक्कत है जो कुरान की आयतों को बेच करके अपना घर चला रहे हैं। मुझे उन मुसलमानों से दिक्कत है जो हिंदुओं को काफिर जरूर बोलते हैं पर हिंदुओं के ही देवी देवता महादेव का नाम रख करके, अपने ढाबा का नाम रख करके वहां से पैसे कमा लेते हैं। तो ऐसे पाखंडी मुसलमानों से मुझे दिक्कत है, मुझे इस्लाम से कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो आप सवाल सिर्फ इस्लाम पे उठाते हैं कि हिंदू में भी सवाल उठाती हैं, हिंदुओं को लेकर भी?
देखिए, हिंदुओं में अगर ऐसी कोई आपत्ति मुझे नजर आएगी तो मैं हम, बिल्कुल उठाऊंगी। क्यों, मैं मैंने हमेशा अपने डिबेट में ये बात कही है कि आपने सती प्रथा था, आपने बंद किया, आपने आप में चाइल्ड मैरिज था जो जय, जयपुर में सबसे ज्यादा होता था, आप लोगों ने बंद किया।
जी।
तो बहुत सारे ऐसे रिफॉर्मेशन है जो हिंदुओं ने खुद कर दिया। अब जैसे हिजाब की जब बात उठती है तो बहुत सारे इस्लामिक क्लेरिक और प्रीचर जो है, चिटिंगबाज, जिनको अरबी समझ में भी नहीं आता, वो कहते हैं कि हिंदू बहनें भी तो हमारी घूंघट लेती हैं। नहीं लेती हैं भाई, गांव ग्राम में कोई ज़ईफ है, कोई पुराने ख्याल की है तो वो घूंघट लेती है। घूंघट ले करके स्कूल में, यूनिवर्सिटी में, अकेडमी में, इंस्टीट्यूट में कौन हिंदू लड़की जा रही है, मुझे एक का नाम बता दीजिए, एक इंसिडेंट बता दीजिए। मुझे इस्लाम से कोई आपत्ति नहीं है।
जी।
बीजेपी प्रवक्ताओं की तरफ से लगातार आरोप लगाया जाता है कि अ, मदरसे में आतंकवाद की शिक्षा दी जाती है, ये कहाँ तक सही है?
सिक्स ट्वेंटी एडी के का जंग बदर पढ़ लीजिए, मक्का बदर पढ़ लीजिए, तलवार उठाने वाले उन तमाम प्रॉफिट के बारे में पढ़िए और रिश्तेदारों के बारे में पढ़िए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बी पीस अपॉन हिम, जिनके नवासों का गला रेतने वाला भी मुसलमान ही था। तो जब हमारे इस्लाम में गला रेतने की बात का जिक्र है तो मदरसे के अंदर भी तो वही सिखाया जा रहा है ना। And the second thing is, जो हमेशा इसको बहुत अच्छे से समझना चाहिए कि इस्लाम में ऐसा नहीं है कि अच्छी बातें नहीं है, इस्लाम में अच्छी बातें हैं। 306 बार ह्यूमैनिटी की बातें हैं, पढ़ा शिक्षा की बातें कुरान के पहले वर्ड इकरा में है।
सूरह अल काफिरून में है कि आप किसी को फोर्सिबली कन्वर्ट नहीं करा सकते हैं। लकुम दीन अकुम वलय दीन है कि आप अपने धर्म की इज्जत करो और दूसरों को अपने धर्म की इज्जत करने दो। सूरह अल बकरा में साफ है कि आप किसी से लव जिहाद नहीं कर सकते हैं, ब्राइड एंड ग्रूम दोनों का हम कलमा होना जरूरी है। सूरह अल अनम, सूरह अल निसा में साफ लफ्जों में लिखा हुआ है, सलासा और अरबा में जाइएगा जेंडर इक्वालिटी के बारे में। लेकिन 1939 में पहली बार कुरान प्रिंट हुआ था और 1936 और 37 में ब्रिटिश और जिन्ना का शरिया लॉ आया था। अब आप समझ रहे हैं कि कहां पर स्ट्रैटेजी को सेट किया गया है और मुसलमान पुरुषों की अश्लीलता को इंप्लीमेंट करने का और खुले आम करने का एक छूट दे दिया गया है।
आप मौलानाओं की, मुस्लिम नेताओं का लगातार विरोध करती हैं। अगर वाकई में अगर उनमें खामियां हैं, कमियां हैं, तो जो मुस्लिम समुदाय है, उनका वोट बैंक है, उनकी तरफ क्यों जा रहा है? आखिर भारतीय जनता पार्टी बंगाल और यूपी में क्यों हार गई? मुस्लिम तो अधिकतर उन्हीं को वोट कर रहे हैं।
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि जनता का जो निर्णय होता है वो सर मत्थे होता है।
जी।
जनता को हम इस चीज के लिए ब्लेम नहीं कर सकते हैं कि तुमने मुझे वोट क्यों नहीं किया। द सेकंड थिंग इज कि विपक्षी दल में जो 38 पार्टियां इंडी अलायंस में हैं और एक तरफ भारतीय जनता पार्टी है, हमेशा से कांग्रेस ने मुसलमानों को खुली छूट दी है, ठीक है रेप करो, ठीक है कन्वर्शन करो, ठीक है वक्फ बोर्ड चलाओ, ठीक है लैंड माफिया चलाओ, ठीक है Madrasa खोलो, ठीक है मदरसे में नंगा नाच करो, ठीक है तुम हलाल सर्टिफिकेशन चलाओ, ठीक है तुम कन्वर्शन कराओ, अच्छा ठीक है तुम फितरा ज़कात भीख सब कुछ ले लो और, और सरकार के सीने पे चढ़कर बोलो कि फिर भी हम खतरे में हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी एक बहुत खूबसूरत फोकस पर चल रही है, इस देश को संवैधानिक करने के फोकस पर चल रही है, एक विधान और एक संविधान का नारा लगा रही है और कहीं ना कहीं मुसलमानों को यही आपत्ति नजर आ रही है कि अगर भारतीय जनता पार्टी और स्ट्रांग हो जाती है तो ये जो हम आराम से जो गंदगी करते हैं, जो न्यूडिटी करते हैं, जो मदरसे के अंदर जो खुराफात करते हैं, जो सरकार से एड लेकर के हम उसको अपनी लैविश लाइफ में जो बर्बाद करते हैं, वो खुल करके सामने आ जाएगा और वो बंद भी हो जाएगा।
बंगाल में बीजेपी के बड़े-बड़े नेता जाते हैं चुनाव प्रचार में, लेकिन फिर भी बीजेपी क्यों वहां हार, वहां हार जाती है? पांच बड़े कारण बता दीजिए।
<laughs> बहुत सारे बड़े कारण है। सबसे पहला कारण है कि ममता बनर्जी साहिबा वो हमेशा मुस्लिम अपीजमेंट की राजनीति करती हैं, क्योंकि जिस हिसाब से आप विधान चंद्र रे को लेकर के आइए जो कांग्रेस के वहां पर थे, उसके बाद फिर आप ज्योति बासु को लेकर के आइए, उसके बाद आप बुद्धादेव को लेकर के आइए, उसके बाद आप ममता बनर्जी साहिबा को लेकर के आइए।
इन लोगों ने हमेशा, ज्योति बासु का एक स्पीच था, कभी गूगल पे निकाल कर देखिएगा कि मुसलमानों के हाथ से लकड़ी का पेंसिल छीन लो और लकड़ी का कैरम बोर्ड दे दो, वो शिक्षित हो जाएंगे तो वो अपना अधिकार मांगेंगे। ठीक है, अब आती है बात कि हमेशा ममता बनर्जी साहिबा को ये चीज पसंद में, अ, बिल्कुल पसंद भी आता है और उनको ये बात पता भी चल चुकी है कि हिंदू जो होते हैं वो बहुत सिविलाइज्ड होते हैं, काम करोगे तो वोट करेंगे। मुसलमान जो होते हैं वो अनसिविलाइज्ड होते हैं, वो इलिटरेट होते हैं। उनको चाहिए हम चोरी करेंगे भाई हमको बेल करा दो, हम रेप करेंगे हमको रेमिशन ग्राउंड पे बेल करा दो, हम इलीगल कंस्ट्रक्शन करेंगे हमको, हमको कोई पुलिस नहीं टोकना चाहिए, हम किसी को गाली देंगे हमारे ऊपर कोई धाराएं नहीं लगनी चाहिए, हम किसी के साथ छेड़छाड़ करेंगे हमारे साथ हमारे ऊपर कोई धाराएं नहीं लगनी चाहिए। उसके बाद जो 29.3% जो ऑन डेटा वहां पर मुसल-, मुसलमान है और मोर देन 18% जो घुसपैठियां हैं, तो कम से कम 44% आ रहा है। अब उन्होंने फिर बांग्लादेशियों को बुलाया है, बोला है कि आ जाइए मेरे पास, तो वो मुस्लिम अपीजमेंट की राजनीति करके अपना पॉकेट वोट कंफर्म कर चुकी हैं।
तो आप लगातार आरोप लगा रही है कांग्रेस पर, तो आपकी ज़िंदगी में ऐसा क्या हुआ कि आप इतने गुस्सा हैं उन मौलानाओं से, आप लगातार उनका, उनका आरोप उन पर लगाती हैं, उनके खिलाफ गुस्सा दिखाती हैं, आखिर किया क्या है आपकी ज़िंदगी में, ऐसी कौन सी घटना हुई है?
नहीं, मुझे ऐसा लगता है कि किसी की जिंदगी में कोई घटना हो तभी आप रिफॉर्मेशन लेकर आएंगे, ये जरूरी तो नहीं है।
जी।
रिफॉर्मेशन लाने के लिए आपको बहुत एक्टिव होना पड़ता है, आपको बहुत शिक्षित होना पड़ता है। हमारे इस्लाम में रिफॉर्मेशन आया है, तौरात, ज़बूर, बाइबल, इंजील, तब कुरान आया है। हमारे इस्लाम में रिफॉर्मेशन बहुत बार आया है, तो एक बार और सही आने में क्या दिक्कत है? क्या मौलाना जो निकाह मसियार के नाम पर छोटी-छोटी बच्चियों को बेच रहे हैं, दलाली कर रहे हैं, क्या उसको बंद नहीं होना चाहिए? निकाह मुत्ता के नाम पर जो लड़कियों का व्यापार हो रहा है, क्या वो बंद नहीं होना चाहिए? हलाला के नाम पर जो एक कोठा और चकला चलाया जा रहा है इस्लाम के जस्टिफिकेशन पे, क्या वो बंद नहीं होना चाहिए? तीन तलाक बंद हो-, बंद हो गया तो क्या मुसलमान बहनों ने छाती पीटा? नहीं, वो तो खुश हुई कि तीन तलाक बंद हो गया। मेरा ही मैटर कॉन्स्टिट्यूशन बेंच में पॉलीगैमी और हलाला को बैन करने का लगा हुआ है, तो मुसलमान बेटियां तो बहुत खुश हैं। अभी 125 की धारा सीआरपीसी से गुजारा भत्ता मिलने की बात हुई, क्या मुसलमान बेटियों ने विरोध किया? नहीं किया। मुसलमान बेटियों ने ही फाइल किया पिटिशन और मुसलमान बेटियों को जजमेंट मिला तो वो बहुत खुश हुई। तो मेरे साथ गुजरा है ये जरूरी नहीं है, मैं जो अपनी आंखों से अपनी कम्युनिटी में देख रही हूं और एक मुसलमान पुरुषों का सत्ता चलते हुए देख रही हूं और मुसलमान महिलाओं को मर्दों के पैर की जूती देख रही हूं, उसको चेंज होने का बहुत जरूरत है।
मौलानाओं के खिलाफ आप इतना बोलती हैं, आपको धमकी नहीं मिलती?
हाँ, धमकी बहुत मिलती है, धमकी तो बहुत मिलती है, मतलब अनोनिमस लेटर्स भी आते हैं। एक बार तो मेरे चैम्बर में, वेस्ट बंगाल के चैम्बर में चाकू आया था, कुरियर से किसी ने भेजा था, उसका भी केस चल रहा है। अनोनिमस लेटर आते हैं। एक बार एसिड अटैक मेरे ऊपर हो चुका है, थैंक गॉड मैं बच गई। मेरी गाड़ी बहुत बार तोड़ी फोड़ी गई है। तो बहुत सारी चीज़ें, घटनाएं होती रहती हैं, लेकिन अभी तक जिंदा हूँ मैं।
आपके हाथ में कुछ लिखा हुआ है, इसका मतलब?
ये लिखा हुआ है उम्मी हदियतुम मिनल्लाह Yasmin, my mother is an angel in my life, और ये मेरी माँ का नाम है यास्मीन।
लंबे समय से मणिपुर में हिंसा चल रही है, बीजेपी के प्रवक्ता, बीजेपी के नेता अक्सर वहां पर बोलने के लिए कतराते हैं, आखिर क्यों? आप क्यों नहीं मंच पर बोलती उनके खिलाफ?
क्यों? मैं तो मणिपुर जा चुकी हूँ, I have boarding pass.
जी।
और जब बहुत जल रहा था मणिपुर, मैं खुद कह रही हूँ कि जब बहुत जल रहा था, तप रहा था मणिपुर, तब मैं दो दिन रह करके आई थी। और जिस हिसाब से मैंने मणिपुर की गवर्नर साहिबा को देखा कि वो वहाँ के माहौल को संभालने के लिए जीरो ग्राउंड पर उतर चुकी, और आपने अपने चैनल में दिखाया भी है, बिल्कुल दिखाया है, जीरो ग्राउंड पे उतर करके सब कुछ ठीक किया गया।
जी।
लेकिन मुझे बड़ा दर्द होता है कि प्रियंका वाड्रा जो इतना लंबा स्लोगन चलाती थी, लड़की हूँ, लड़ सकती हूँ, कुछ भी कर सकती हूँ, संदेश खाली नहीं आई, बहुत बुरा लगा। चोपड़ा में एक मुसलमान बेटी को न्यूड परेड कराया गया, उसका गैंग रेप हुआ, उसको मारा, उसको उसका मर्डर भी हो गया, लेकिन प्रियंका वाड्रा नहीं आई।
जी।
यहाँ तक कि अखिलेश की बीवी डिम्पल भी नहीं आई, तो मुझे बहुत बुरा लगा। सोनिया जी भी नहीं आई। सोनिया जी तो 1989 और नाइन से 1991 तक जब कश्मीरी पंडितों की पंडितों की बच्चियों का नरसंहार हो रहा था और खुले बाजार में पिता को चेयर में रस्सी से बांध करके बेटी का बलात्कार हो रहा था, तब भी सोनिया जी नहीं गई थी।
लेकिन इन सब के बीच में एक सवाल है कि अगर बीजेपी के मुस्लिम नेता वाकई में इतने हितैषी हैं मुस्लिम समुदाय के, तो वोट क्यों नहीं मिलता है? सबसे बड़ी बात है, इस चुनाव में बड़ा झटका लगा है।
देखिए, इस बात को बहुत अच्छे से समझना पड़ेगा कि जैसे मुसलमान पाकिस्तान, जैसे पाकिस्तान कभी भी भारत के लिए अच्छा नहीं सोच सकता है, उसी तरीके से इस भारत में जो 20 करोड़ से ऊपर की आबादी मुसलमानों की है, उसमें 15 करोड़ जो है वो जाहिल मुसलमान है और इस्लाम के कर्टन में छुप करके अपने कारोबार को चला रहे हैं। बाकी जो 5 करोड़ मुसलमान है वो संवैधानिक मुसलमान है और वो वोट करते हैं बीजेपी को, बिल्कुल वोट करते हैं। आप, मैं जब माधवी लता जी की कंपेनिंग में गई थी, मुझसे तकरीबन लाख महिलाओं से ऊपर में मिली थी आकर के, उन्होंने वोट किया है। और वो कोई ढकी छुपी बात नहीं है, मेरे सोशल मीडिया पे, मेरे Instagram पे नकाब वाली महिलाएं मिली हैं, तो ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन वो हर वो मुसलमान जो संविधान में शरिया को फिट करना चाह रहा है वो बीजेपी से थोड़ा सा कतरा रहा है, क्योंकि मुसलमान पुरुषों को पता है कि भैया नासिर खान तो बलात्कार करेगा ही करेगा, आफ्ताब तो वोटिया करेगा ही करेगा, लारैब हाशमी तो गला रेतेगा ही रेतेगा। उसके बाद फिर 36 अहमदाबाद बॉम्ब ब्लास्ट याद ही होगा आप लोगों को, 38 मुसलमानों को कन्विक्शन हुआ था जमायतुल उलमाए हिंद। उसके बाद वक्फ बोर्ड लैंड माफिया है, अरबों खरबों की प्रॉपर्टी है, आप कल्पना भी नहीं कर सकते। तो अगर भारतीय जनता पार्टी को ये एक्सेप्ट कर लेते हैं तो ये जो हराम के पैसे जो ये कमा रहे हैं ये कैसे हो पाएगा?
शुभेंदु अधिकारी की राजनीति पर आप क्या कहना चाहेंगे?
शुभेंदु अधिकारी जी ने अपनी बहुत बहुत परिश्रम किया है और उनके नेतृत्व में बिल्कुल रिजल्ट तो अच्छा नहीं आया, बिल्कुल नहीं अच्छा आया है। कुछ कमियां अगर रही होंगी तो इसको अगर वही अपनी जुबान से कहेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा।
ओवैसी साहब को बीजेपी की बी टीम कहती है कांग्रेस, आप क्या कहते हैं?
<laughs> काइंड ऑफ जोक, मुझे तो सच में लग रहा है काइंड ऑफ जोक। असदुद्दीन ओवैसी वो है जो रजाकार फौज का आखिरी सिपह सालार है।
अच्छा,
असदुद्दीन ओवैसी वो है जो इस देश में मुसलमानों को भड़का करके उसकी तरक्की को रोका हुआ है। असदुद्दीन ओवैसी वो है जो इस देश के मुसलमानों को शिक्षित नहीं होने देना चाहता है। असदुद्दीन ओवैसी वो है जिसका शरीर रहता जरूर भारत में है पर उसकी सोच, समझ, सूझबूझ सब कुछ पाकिस्तानी है। असदुद्दीन ओवैसी वो है जो विदेश से पढ़कर आया है और क्रिटिसाइज भारत के संविधान को करता है।
लेकिन हैदराबाद को छोड़कर तो देश भर के मुसलमान उनके साथ जाते नहीं है।
देखिए, असदुद्दीन ओवैसी मुझे लगता है थोड़ा सा बदनसीब भी है। इतना बोलने के बाद भी आप लोग भारतीय जनता पार्टी पे क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि मुसलमानों का वोट क्यों नहीं मिला, क्यों नहीं मिला। असदुद्दीन ओवैसी मुस्लिम इत्तेहादुल मुस्लिमीन, मजलिस मुस्लिम इत्तेहादुल मुस्लिमीन, मतलब मुसलमानों के इत्तेहाद के लिए, मुसलमानों के लिए पार्टी बनाने वाला, जिसमें एक भी हिंदू नहीं है, जिसमें एक भी मुस्लिम महिला नहीं है, सब के सब पुरुष है। उनकी पार्टी का एमओयू उठा करके देखिए, उनके पास कितने सांसद है, कितने सांसद है इस पूरे देश में? एक। मुसलमानों में एक जेलेसी की टेंडेंसी होती है, वो कभी भी अपने पास के, अपने करीब के, अपने समुदाय के लोगों को आगे बढ़ता हुआ नहीं देख सकते हैं।
जी बिल्कुल। इस बीच हमने देखा कि राहुल गांधी की छवि में बहुत बदलाव आया है। लोग कह रहे हैं, कांग्रेस कह रही है कि राहुल गांधी बहुत बदल गए हैं। आपको क्या अच्छा ही लगे राहुल गांधी में इस बीच?
मुझे तो कुछ भी नहीं अच्छा लगा है, बेचारा अत्याचारित लगता है, माँ के प्रेशर पर नेता बनने की कोशिश में लगा रहता है और पता नहीं क्या ऊट पटांग बकता रहता है। मुझे तो बड़ी दया आती है राहुल गांधी पर। मैं तो राहुल गांधी बोलती भी नहीं, मैं राहुल बाबा बोलती हूँ उसको, इज्जत से बोलती हूँ।
विपक्ष की तरफ से आरोप लगाया जाता है कि आप बीजेपी की तरफ से पैसा लेकर प्रोपेगेंडा फैलाती हैं।
कोई प्रमाण अगर है तो दे दिया जाए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। मैंने तो ये इस पे इस बारे में पश्चिम बंगाल के रोड पर कहा है कि ममता बनर्जी मेरे घर में सीआईडी भेज दे, और मेरे घर का जितना भी सर्च करवाना है करवाए, मेरा बैंक अकाउंट, मेरी माँ का, मेरी बहन का, पूरे खानदान का बैंक अकाउंट ले ले। अगर मुझे कोई पैसा आरएसएस से या बीजेपी से मिला है तो वो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, मुझे कोई दिक्कत ही नहीं है।
हलाला शब्द के बारे में थोड़ा सा बता दीजिए आप।
हलाला न्यूडिटी का एक बहुत गंदा इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर रिचुअल है। जस्ट सपोज कि मेरी शादी एक व्यक्ति से हो जाती है और वो मुझे गुस्से के आलम में, या रोटी अच्छा नहीं बनाया, या मैंने खाना अच्छा नहीं बनाया, या मैं बच्चा पैदा करने के बाद मोटी हो गई हूँ, तो मुझे उसने तलाक दे दिया और एक महीने के अंदर या डेढ़ महीने के अंदर या एक साल के बाद उसको ये फील हो रहा है कि मुझे वही ठीक थी, नाजिया ही ठीक थी, मुझे इसको दोबारा अपने निकाह में लेना है, तो मेरा हलाला जो है, निकाह जो है, वो चाचा ससुर, मामा ससुर, देवर, जेठ से हो जाएगा। उसके साथ मुझे इंटीमेट रिलेशन करना पड़ेगा, सेक्सुअल रिलेशन करना पड़ेगा, फिर वो चाचा ससुर, मामा ससुर जो भी होगा वो मुझे तलाक देगा, फिर मेरा पुराना हस्बैंड खाविंद वो मुझे अपने निकाह में लेगा।
तो भारतीय जनता पार्टी जिस तरीके से तीन तलाक, मोदी सरकार तीन तलाक बिल ले आई, तो हलाला के खिलाफ क्यों नहीं कोई बड़ा कानून बनाती है?
नहीं नहीं, मैं तो वो कह रही हूँ आपको कि 2019 में अभी मेरा कॉन्स्टिट्यूशन बेंच में ये चल रहा है, अभी इसकी हियरिंग चल रही है और मुझे लगता है कि जैसे ही ऐतिहासिक जजमेंट दोबारा फिर से आएगा, भारतीय जनता पार्टी बहुत अच्छा कानून बनाएगी। और अगर उससे पहले पहले अगर यूसीसी इंप्लीमेंट हो जाता है तब तो फिर और भी वाह वाह है, हम लोग तो नाचेंगे कूदेंगे और ओवैसी साहब पॉपकॉर्न की तरफ फुदकेंगे।
इस बीच हमने देखा कि उत्तराखंड समेत कई जगहों पर अवैध मदरसों की बात आई, अवैध मज़ारों की बात आई।
हम्म।
लगातार उत्तराखंड के जंगलों में, अब रामनगर की बात कर लो, यूपी के जंगलों में बनाए गए बहुत सारे विरोध हुआ, बुलडोजर चला, उस पर क्या कहेंगे?
हम्म, हम्म, देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि अल कुरान के तीस पारे में कई बार इस बात का जिक्र है कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक ताला के मैसेंजर ऑफ गॉड अबू मरतहत के कहने पर उन्होंने ये पैगाम दिया था मुसलमानों को कि कोई भी मज़ार परस्ती ना करे।
जी।
मज़ार परस्ती, अगर कोई मज़ार बना रहा है या पक्के कब्रिस्तान बना रहा है तो उसको जाकर के तोड़ दिया जाए। तो मज़ार परस्ती हमारे इस्लाम में है नहीं, गुनाह है। जो लोग भी एक बार भी मज़ार एंटर कर जाते हैं उनके लिए जन्नत का दरवाज़ा और जन्नत की खुशबू भी नहीं रहती है। तो मज़ार तो यहाँ पर हो गया, मुसलमानों को खुद तोड़ देना चाहिए अगर वो वाकई में अल्लाह को मानते हैं और अल कुरान को मानते हैं। अब आती है बात अवैध Madrasa या मज़ार, तो अवैध निर्माण तो टूटेंगे भैया, वो तो कानूनी लीगल राइट है ना, क्यों नहीं टूटेंगे? जस्ट सपोज कि आपका ये स्टूडियो है, ये अगर अवैध बना हुआ है तो अब आप इस पे छाती पीटिएगा क्या? बिना मुहर्रम के मातम कीजिएगा क्या? अरे रेलवे की प्रॉपर्टी पर अगर आप अपना स्टूडियो बनाइएगा तो रेलवे वाले तो आके तोड़ेंगे ना।
अब इसमें छाती पीटिएगा, बोलिएगा कि मेरा इस्लाम खतरे में आ गया है। भैया तुम्हारा इस्लाम इतना कमजोर है तो लेकर के अरब चले जाओ, शायद मजबूत हो जाए, लेकर के पाकिस्तान चले जाओ, शायद मजबूत हो जाए।
यूपी का चुनाव अगर केशव मौर्य के चेहरे पर लड़ा जाए तो क्या फ़ायदा होगा या योगी जी के चेहरे पर लड़ने से फ़ायदा होगा?
योगी जी, योगी जी आ,
योगी जी की पांच अच्छाइयाँ बता दीजिए आप।
बहुत ऑथेंटिक, बहुत जनता के करीब, जनता के प्रिय। और योगी बोलने से लोगों के दिमाग में आता है कि इनको संविधान के बारे में कुछ नहीं पता होगा, but he is such a very well qualified person, well qualified person. क्योंकि मैं जब उनकी स्पीचेस सुनती हूँ और जब मैं उनको सामने से सुनती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि ये व्यक्ति सिर्फ उत्तर प्रदेश की भलाई के लिए काम कर रहा है। भाई एक योगी को क्या ही लेना देना है किसी चीज से, कोई लेना देना तो है नहीं। पर उत्तर प्रदेश तब कैसा था और आज कैसा है ये आप जैसे पत्रकारों से तो छुपा हुआ नहीं है। उत्तर प्रदेश में पहले बच्चियां शाम सूरज ढलने के बाद बाहर नहीं निकलती थी, अब उत्तर प्रदेश में बच्चियां रात में दो बजे भी बाहर निकलती हैं। उत्तर प्रदेश में मुख्तार अंसारी जैसे लोग हुआ करते थे, उत्तर प्रदेश में लैंड माफिया चल रहा था, उत्तर प्रदेश में दबंग गुंडई चल रहा था, मजार और कब्रिस्तान के नाम पर करोड़ों रुपए का फंड डोनेट किया जा रहा था, हिंदू मुसलमान को लड़ा करके रखा जा रहा था। आज माहौल कितना खूबसूरत है।
लेकिन विपक्ष तो आरोप लगाता है कि योगी जी एक तरफा कार्रवाई करते हैं, बुलडोजर सिर्फ मुस्लिमों के घरों पर चलता है।
देखिए, विपक्ष का काम है आरोप लगाना, तो वो अपना काम वो भी वो सही से नहीं करते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि वो भी वो सही से नहीं करते हैं। As a leader of opposition Rahul Gandhi ji जो बाबर के कब्रिस्तान में जाके फूल चढ़ाते हैं, माँ फर्जंदान, अरबी बोल दिया मैंने, तो आ, मुझे लगता है कि हिंदू को हिंसक भी नहीं बोलना चाहिए था। आप लोगों को शायद बुरा नहीं लगा होगा, पर मुझे तो बहुत बुरा लगा।
तो आपको कौन सा नेता ऐसा लगता है कि जो सबसे ज़्यादा हिंदुओं की बात करता है बीजेपी में?
मुझे ऐसा लगता है कि अगर इस देश में कोई बहुत खूबसूरत नेता है तो भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी हैं, जिन्होंने एक स्लोगन निकाला, सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास, सबका विश्वास। उन्होंने कोई जेंडर या कोई रिलीजन डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया है। और सेम मैं ये, ये सारे, सारा ऑरा, मैं ये सारी क्वालिटी योगी जी में देखती हूँ।
तो योगी जी आपको लगता है कि अगले प्रधानमंत्री होंगे देश के?
आई विश हो जाए, इंशाअल्लाह वल रहमान आमीन के हो जाए।
मेरा लास्ट सवाल है, अगर अगले प्रधानमंत्री के दावेदार सीएम योगी एक तरफ होते और एक तरफ अमित शाह, तो किसको समर्थन आप देंगे?
जी।
<laughs>
<laughs> योगी जी को।
कोई लिस्ट वाली बात सामने आई थी कि योगी जी लिस्ट लेकर गए थे अमित शाह जी के पास, लेकिन उन्होंने फाइनल नहीं की थी।
हम्म, हम्म। नहीं, लिस्ट तो पश्चिम बंगाल में भी बहुत खूबसूरत आई थी और अगर उस लिस्ट पर वाकई में इलेक्शन फाइट करवाया जाता तो हमारी 25 से 29 सीटें हमारी आती, ममता बनर्जी साहिबा की नहीं आती। तो उसी तरीके से उत्तर प्रदेश में भी कुछ ऐसे लिस्ट को इग्नोर किया गया है जो नहीं करना चाहिए था। और मुझे ऐसा लगता है कि अगर उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल के लिस्ट को जो आया था वो मान लिया जाता तो हमारा आराम से 310 312 तो सीटें आती हैं आराम से।
सोशल मीडिया मंच और हम देखते हैं तमाम मंचों में आपको देखते हैं कि आप हिंदुत्व की काफ़ी बात करती हैं, देवी देवताओं को मानती हैं, कि आपके घर में भी कोई मंदिर बना है देवी देवताओं का?
हाँ, मेरे ऑफिस में बजाफ्ते शिव जी का और हनुमान जी का मतलब पूरा स्थापना है। वहाँ पर पंडित जी सुबह में आते हैं मेरे चैम्बर में और वो फूल वूल चढ़ा करके पूजा वूजा करके जाते हैं। और उसी के ठीक मेरे चैम्बर के ठीक ऊपर में ही अल्लाह तबारक ताला के निन्यानवे नाम का फ्रेम जो है वो ओरिजिनल <clears throat> चांदी में बना हुआ है।
आप मस्जिद में नमाज़ पढ़ने गई हैं कभी?
हाँ हाँ बिल्कुल गई हूँ, रुद्राक्ष पहन के गई थी।
रुद्राक्ष पहन के जाती हैं तो कोई मौलवी कुछ बोलते नहीं है?
नहीं, मौलवी साहब बहुत परेशान हो गए थे। उन्होंने कहा था कि नहीं आप रोड पर नमाज पढ़ लीजिए। मैंने कहा आप अपनी तरह पाखंडी सब मुझे समझे हैं क्या, जो इस रोड पर मैं नमाज पढ़ लूँ, मुसल्ला बिछा लूँ, पढ़ूंगी तो मस्जिद के अंदर ही पढ़ूंगी। हालांकि इमाम साहब ने मुझे जो रूम दिया था पढ़ने के लिए, सफ लगा हुआ था सामने में, और जिस रूम में पढ़ने को दिया था वहाँ पर बहुत गंदा रूम था, बहुत गंदा, और पीछे में इनर गारमेंट्स वगैरह मर्दों के, इमामों के टंगे हुए थे और पता नहीं क्या क्या अश्लीलता उस रूम में हो रही थी। क्योंकि जो पता चला मुझे रिजवाना और रिजवान के लिए कि मस्जिद के अंदर भी वो लोग दस दस साल की बच्चियों का बलात्कार करते हैं। तो मुझे बिल्कुल मस्जिद तो अल्लाह का घर है और उसमें मुसलमान लड़की हो या लड़का हो कोई भी जा सकता है, बिल्कुल जाना चाहिए। और मुझे ऐसा लगता है कि भारत की सभी मुसलमान बेटियों को मस्जिद में जाकर के अपना हक मांगना चाहिए।
तो मंच पे तो आप सोशल मीडिया के मंच पे और TV के मंच पे लगातार मुस्लिम मौलानाओं का विरोध करती हैं, जब सामने वो लोग मिलते हैं तो क्या रहता है रिएक्शन उस वक्त?
देखिए, बहुत सारे ऐसे मुफ्ती हैं, आलिम हैं, कारी हैं, इमाम हैं जो मुझे बहुत अप्रिशिएट करते हैं, क्योंकि जिस हिसाब से मैं क़रात पढ़ देती हूँ, शहादा पढ़ देती हूँ माइक पर ही, तो वो लोग इसलिए खुश होते हैं कि मेरी ज़ेर ज़बर तशदीद और अरबिक जो मेरा प्रोनाउंसिएशन है वो बहुत अच्छा है और मुझे मालूमात है।
जी।
और जो जिनका कारोबार चलता है आयतों को बेच करके, उनको मुझसे बहुत तकलीफ होती है।
आप पर आरोप ये भी लगते हैं कि जो आप भाषा बोलती हैं वो बीजेपी को काफ़ी पसंद है, बीजेपी की राजनीति को काफ़ी पसंद है, इसलिए आप मंचों पर खूब विरोध करती हैं।
देखिए, मैं तो कभी भी बनावटी और एक्ट करके मैं बिल्कुल भी बात नहीं करती हूँ, रॉ बात करती हूँ मैं। मैंने कई ऐसे प्रवक्ताओं को देखा है जो सेलेक्टिव राजनीति पर बात करते हैं। आपने मुझसे मणिपुर के बारे में पूछा, मैंने आपको एकदम क्रिस्टल क्लियर बताया।
हम्म।
तो मैं हमेशा रॉ बात करती हूँ, मुझे एक्ट करना नहीं आता है, मैं नेचुरल हूँ और रहना भी चाहती हूँ।
तो हमारे सवाल जो थे लगभग पूरे हो चुके हैं, तो एक आपसे रिएक्शन लेना चाहेंगे कि आज जो हमने तमाम सवाल आपसे किए, उन सवालों पर आपका क्या रिएक्शन है, कैसा लगा आपको?
बहुत अच्छे सवाल थे और मुझे हमेशा मतलब न्यूट्रल सवाल जो देश के हर एक सिटीजन्स के पक्ष में हो और उनसे क्या गलतियां हो रही हैं उसके लिए जानने के लिए हो, उसी हिसाब से आपके सवाल थे, मुझे बहुत मजा आया।
तो देखिए, तमाम सवालों के जवाब नाजिया इलाही खान ने आज India.com के तमाम सवा-, सवालों के जवाब दिए हैं। हमें उम्मीद है कि इसी तरह से नाजिया मंच पर लगातार जिस तरीके से बुलंद तरीके से बोल रही हैं, वो लगातार, अ, उस पर आरोप भी कई लग रहे हैं और को-, काफ़ी कंट्रोवर्सीज भी हो रही हैं, लेकिन देखते हैं कि किस तरीके से राजनीति में इसका फ-, असर पड़ता है। खासतौर पर आपने आज जो बड़ी बात बोली है अमित शाह और योगी आदित्यनाथ को लेकर, हमने जब सवाल किया था हमारे सहयोगी ने, तो बड़ी बात आपने बोली है, उसका कोई रिएक्शन भी हो सकता है, ये मैं आपको मंच से बता, <laughs> बताना चाहता हूँ। तो देखिए, ये तमाम, अ, सवाल हुए, उनके जवाब आपने सुने और इसी तरह हम आपको नए-नए मेहमानों से मिलाते रहेंगे। और इस मंच पर हमारा जो India.com का जो राजनीतिक मंच है, इस पर हम आपको नए मेहमानों से मिलाएंगे, सवाल पूछेंगे, सवाल बहुत सटीक होंगे, कड़वे होंगे, उसके जवाब भी आपको मिलेंगे। हम कोशिश करेंगे कि उनसे बहुत सटीक जवाब आसान भाषा में निकालने की कोशिश करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए।